सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी एक बात जान लो, आज का दर्द कल की जीत है जिन्दगी में अगर बुरा वक्त नहीं आता तो, अपनों में छुपे हुए गैर और गैरों में छुपे हुए अपनी कभी नजर नहीं आती जब जब आपके खास लोग दूर होने लगे तो, समझ लीजे के उनके जोरते पूरी हो चुकी जिन्दगी में हुई मुस्किले भूल जाओ, पर उनसे मिले सिख्छा कभी नहीं भूलना आज का पंचांग 13 अक्टूबर 2023 दे शुक्रवार आश्विन मास के कृष्णपक्च की, शेतूर दशी तिथी रातरे नौ बचकर इंक्यावन मिलट तक रहेगी, इसके उपरांथ आमवश्य तिथी प्रारम हो चाईगी उतरफाल गुणी नामक नक्शुत्र, दो पहर दो बचकर ग्यारा मिलट तक रहेगी, इसके उपरांथ हस्त नामक नक्शुत्र प्रारम हो चाईगी आज का राहुकाल अर्थाद दिन का सबसे असुपसम में सुबह दस बचकर 35 मिलट से, ग्यारा बचकर 40 मिलट तक रहेगा आज का भी जीद महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में सुबह ग्यारा बचकर 50 मिलट से, बारा बचकर 36 मिलट तक रहेगा आज अंद्रमा कन्याराशी पर संचार करेगी और आश्यूर यभी कन्याराशी पर ही रहेंगी सिहरासी 13 अक्टूबर 2023 दिन शुक्रवार आज अप महत्वपूर्ण मुद्दो पर अपनी शम्मंधियों से बात कर शक्ती हैं प्यार से बाचित करे और नम्र बने रहें अगर आप अभी स्थिती को नहीं सम्हाल पा रहे हैं तो अभी इसे छोड़ दी अगर मूढ हलका करना चाहते हैं तो साम को किसी समारों में भाग ली अध्यात्मिक्ता और विश्वास पर फोकस करने से आपको सहायता मिली की सिहरासी के लोगों के लिए यह दिन बेहर शुब रहनी वाला है सोची हुए काम समय पर बनते नचर आएंगी विध्यार्थों तथ युवाओं को करियर्श्यमंधित किसी समश्या का समाधान मिलने से शान्ती मिलेगी गयार्थीक योशन फली फूथ होने से मन प्रशन रहेगा अकेले रहनी की वज़े से निरासा होगी जिस काम को आगे बढ़ानी के लिए एकांत क्या वशकता है केवल उसके लिए लोगों से दोर रहना होगा हर बात में दुश्रों की गलतिया निकालना सही नहीं है कटूता की वज़े से रिस्तों में दिक्कते आई की आपका पार्टनर्शिप दुश्रों के लिए महत्व पूर्ण होगा आपको काम के जगह नित्रित्व करनी का या दुश्रों को ट्रेनिंग दीनी का मौका मिलता है तो इसे स्विकार जरूर करें रिलेशन्सिप से जुड़े गलती की जिम्मेदारी लेना सीखे निरासर की वज़े से सीहत को नचर अंदाज ना करें शवधानिया वहानत्व प्रॉपटी को लेकर रिलेनी की योशना बना रहे हैं तो उस पर पुनर विचार जरूर करें कुछ विरोधिया आपके लिए परशानियुत बन्न कर सकते हैं पर अंतु निश्चिनते रहें इससे आपका कुछ भी अहित नहीं होगा अगर कहीं लंबी दूरी की यात्रा का प्लैन बन रहा है तो उसमें कुछ वैवधान आ सकती हैं बात करते हैं लव लाइफ की जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर तकरार रह सकती है उचे ताल मिल बना कर रखें प्रेम समंधों को लेकर कुछ मन मुटाओ भी रह सकता है आप जितना समय अपने पार्टनर को देना चाहते हैं अपने वेस्तर सेड्यूल तथा कई बाहरी कारणों के चलते हैं उतना समय नहीं दे पाएंगी आपका अधिकतर शमय अपने प्रोफेशनल कमीटमेंट पूरी करने में ही निकल चाहेगा अपनी भौनाएं अपने पार्टनर को बताना ना भूले और आपाएंगे कि वह आपकी सोच से भी कहीं अधिक समसदार है बात करते हैं करियर की आज अप अपनी सहयोगियों और गरहकों के साथ बहतर शमन बनाएंगी आज कुछ ऐसा करने के लिए भी दिन अच्छा है जिसमें आपके प्रभौश अलिकोशल के आवशकता हो हाला कि जो लोग बीमार हैं वो लोग घर से काम सुरू कर शिकते हैं इससे अपरत्या से तुरूप सा आपके काम की गुडवत्ता में सुधार होगा और इस समय की बचट भी होगी जो यात्रा में बरबाद हो रहा था विवशाय के दुष्टी से समय अच्छा ही रहेगा हाला कि मार्केटिंग से जुड़ी शूटी मोटी परशानिया रहेगी लेकिन आपकी गंभीरत और संचीद्गी से उस पर काम करना आपको परशानियों से निकाल भी देगा सरकारी शेवरत लोगों को किसी परशानी से राहत भी मिलेगी बात करते हैं सीहत की डाइपिटीज रूब नियमे ज्याच करवाएं लापरवाहे नुक्षान दायक रह सकती है परामपरा गद इलाज बहतर रहेगा देखा चाया तो आपको अपने दिमाग को लचिली स्थिती में रखना चाहिए लेकिन आच आप पुरानी बातों को याद करते रहेंगे और ना तो अपने बन की बात सुनेंगे और ना ही किसी के अच्छे सलाह मानेंगी आपके इस जिद्धी पन से घर और आपिस में कुछ तनाव पैदा हो सकता है इसका एक मात्र समधान या है कि अपने दिमाग को खुला रखें और दुशे लोगों की भी बाती सुनने और समझनी की कोशिश पूरा करी आज का उपाए गरीबों को अजदान पुन करी शामल का दान अवश्य करें शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेश सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहे आपका दे शुब हूँ